सात साल दो महीने तीन दिन वेट करने के बाद हमारे लाइफ में ये दिन आया है दोस्तों। इस बीच में मैंने youtube के ऊपर बहुत सारे चैनल बनाए। youtube के तरफ से कई चैनल डिलीट कर दिए गए, कई चैनल youtube के ऊपर ग्रो ही नहीं किए, कई चैनल ग्रो किए पर एक समय पे आकर उन्होंने ग्रो करना भी छोड़ दिया। फिर पिछले साल मैंने TechBuro चैनल शुरू किया और मुझे खुद पे यकीन नहीं हो रहा है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ दो महीने बीस दिनों के अंदर हमने TechBuro चैनल के ऊपर 1000 सब्सक्राइबर और 4000 hours of watch time complete कर लिया। और अब वक्त है इस चैनल को मोनेटाइज करने की। पिछले सात सालों में मैंने youtube के ऊपर जो भी देखा, जो भी सीखा, वो सारा मैंने TechBuro के ऊपर इंप्लीमेंट कर दिया और इसी का रिजल्ट आज आप सबके सामने है। ऑब्वियसली इन सब में आप सभी का ही बहुत बड़ा साथ है। अगर आप साथ नहीं होते तो शायद हम ये milestone कभी अचीव ही नहीं कर पाते। तो चलिए सीधा चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और monetization के लिए फ्रेशली अप्लाई करते हैं TechBuro को। यहाँ पे हम नया adsense भी बनाने वाले हैं, तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे दोस्तों हमने हमारे youtube channel का स्टूडियो ओपन कर लिया है और स्टूडियो के अंदर हम आ गए हैं monetization सेक्शन के अंदर। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमारे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 hours of watch time complete हो गया है। और ये कंप्लीट हो जाने के बाद अगर आपने टू स्टेप वेरिफिकेशन नहीं किया है तो ये आपको कर लेना पड़ेगा। कम्युनिटी गाइडलाइंस अगर कुछ है तो उसे जाने का वेट करना पड़ेगा। अभी यहाँ पे हमने टू स्टेप वेरिफिकेशन भी कर लिया है और कम्युनिटी गाइडलाइन भी हमारे चैनल के ऊपर नहीं है, इसीलिए यहाँ पे नीचे ये अप्लाई नाउ का बटन आ गया है। तो जस्ट हम इसके ऊपर अभी क्लिक करेंगे। जस्ट जैसे हमने अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक कर दिया, नया पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा और इसके अंदर अभी देखिए स्टेप हमें दी जाएंगी, स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थ्री। अब स्टेप वन में क्या बोल रहे हैं, रिव्यू पार्टनर प्रोग्राम टर्म्स। तो स्टेप वन में हमें youtube की तरफ से जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं पार्टनर प्रोग्राम के लिए वो पढ़ लेनी होती है। तो जस्ट मैं यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे देखिए ये सारे इनके टर्म्स एंड कंडीशंस है, आप चाहे तो इसे रोक के पढ़ भी सकते हो। और I accept के ऊपर क्लिक करके I accept terms के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ये कर लोगे आपका स्टेप वन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा लोड होगा ये पेज। अब देखिए यहाँ पे स्टेप वन डन करके लिख के आ रहा है। अब हम जाएंगे यहाँ पे स्टेप टू पे। अब स्टेप टू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है किसी भी चैनल को, youtube चैनल को मोनेटाइज करने के लिए। यहाँ पे हमें गूगल adsense, जो भी आपका अगर एग्जिस्टिंग गूगल adsense है तो आपको यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा, या फिर आपके पास कोई गूगल adsense account नहीं है तो वो आपको यहाँ पे नया बनाना पड़ेगा। सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, डोंट वरी। तो अब स्टेप टू हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। जस्ट यहाँ पे स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। स्टार्ट के ऊपर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें ये पूछेगा कि you will be redirect to AdSense to complete this step. तो हमें जैसे ही हम यहाँ पे ये स्टेप, यहाँ पे ये ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे, हम adsense के ऊपर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो देखते हैं यहाँ पे कौन से कौन से ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आ रहा है yes I have an existing account. अगर आपके पास एग्जिस्टिंग अकाउंट है adsense का तो आप ये पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो। No I don't have an existing account, अगर आपके पास adsense अकाउंट नहीं है तो आपको ये सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा। और I don't know, अगर आपको adsense के बारे में कुछ पता ही नहीं है तो I don't know के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। तो हम नए adsense को इस चैनल के साथ अटैच करने वाले हैं, तो हम सिंपल से यहाँ पे no I don't have an existing AdSense account, तो मेरे पास पुराना कोई adsense अकाउंट नहीं है इसलिए मैं यहाँ पे नया क्रिएट करूँगा, क्योंकि इस चैनल को मुझे नया adsense अकाउंट क्लिक करना है। वैसे एक है मेरे पास, मैं दूसरा बना रहा हूँ। एक बंदे का एक ही बनता है, मेरे फैमिली मेंबर में से किसी और के नाम से मैं अब नया adsense बनाऊंगा और वो adsense मैं यहाँ पे अटैच करूंगा। तो चलिए I don't have an existing account के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया और यहाँ पे देखिए हमें कंटिन्यू का ऑप्शन आ गया। जैसे हम कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करने के बाद ये हमें यहाँ पे गूगल अकाउंट्स के ऊपर रिडायरेक्ट कर देगा और यहाँ पे पूछेगा, चलिए बताइए कि आपको कौन से एड्स ईमेल आईडी से adsense अकाउंट बनाना है। तो आप वही ईमेल आईडी सिलेक्ट करिएगा यहाँ पे, जिस भी ईमेल आईडी से आपको adsense अकाउंट बनाना है। अगर आपकी ईमेल आईडी यहाँ पे शो नहीं हो रही तो यूज़ अनदर अकाउंट के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हो। तो मेरी ईमेल आईडी यहाँ पे शो हो रही है, तो जस्ट मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे मेरा जो है adsense अकाउंट का सेटअप यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे your website already मेरे youtube चैनल का लिंक यहाँ पे दे दिया है, यहाँ पे हमें कुछ करना नहीं है। फटाफट से मैं यहाँ पे सेटअप कंप्लीट कर लेता हूँ। देखिए get more out of AdSense, just यहाँ पे हम क्लिक यस के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आप adsense के तरफ से और भी परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के मेल वगैरह आपको आएंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आता है दोस्तों, वो है सिलेक्ट your कंट्री और टेरिटरी। तो हमारा तो यहाँ पे इंडिया है, वेयर इज इंडिया, ओके यहाँ पे हम इंडिया सिलेक्ट कर देंगे। इंडिया जैसे ही सिलेक्ट करेंगे नीचे एक एग्रीमेंट आएगा हमारे इंडिया के लिए स्पेसिफाई, आप इसे रोक कर पढ़ना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे just yes I have read the and the accept the agreement के ऊपर क्लिक कर देना है और क्रिएट अकाउंट के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करोगे आपका adsense अकाउंट यहाँ पे क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमें हमारे adsense को जो है सेटअप करना होता है। अब अकाउंट टाइप में यहाँ पे देखिए यहाँ पे बिजनेस या फिर इंडिविजुअल होता है, तो हम यहाँ पे इंडिविजुअल के लिए अकाउंट बना रहे हैं तो इंडिविजुअल ही यहाँ पे हमेशा रखना है आपको। उसके बाद नेम एंड एड्रेस, अब ये नेम एंड एड्रेस आपको वही डालना है जो आपके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर नेम होगा, वही यहाँ पे आपको नाम डालना है और अपना परमानेंट एड्रेस जहाँ पे आपका adsense का पिन वगैरह आ जाए। तो मैं ये फटाफट से कंप्लीट कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे हमने सारे पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डाल दिए हैं और यहाँ पे हमें न्यू विंडो शो हो रही है रीडायरेक्ट टू youtube वाले, तो ये हमें डायरेक्ट हमारे youtube के स्टूडियो के अंदर रीडायरेक्ट कर देगा। अब रीडायरेक्ट हो जाने के बाद ये थोड़ा प्रोसेस लेगा। ओके, अब देखिए यहाँ पे स्टेप टू के ऊपर हमें क्या लिख के आ रहा है, स्टेप टू इन प्रोग्रेस। तो हमारा ये जो गूगल adsense हमने बनाया है ये थोड़ा एक्टिव होने में आ, समय लेगा, तो ये प्रोग्रेस में चली गई है स्टेप, तो कुछ ही समय में ये आ, डन आ, करके आ जाएगी। मैं जस्ट यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ। तो यहाँ पे इन प्रोग्रेस ही लिखा हुआ आ रहा है। चलिए थोड़ा टाइम लेके हम इसको रिफ्रेश करके देखते हैं और जैसे ही ये डन करके आएगा मैं वीडियो शुरू कर दूंगा। गाइस तो लगभग लगभग हमें यहाँ पे पूरे 10 घंटे से ज़्यादा लग गए हमारे adsense को सेटअप होने में। एक्चुअली कल मैंने शूट किया था ये monetization का प्रोसेस, स्टेप वन हमने कंप्लीट कर ली थी। स्टेप टू में हमने गूगल adsense का नया अकाउंट बनाया था, तो उसको अप्रूव होने में सात से लेकर दस घंटे लग जाते हैं। रात में मैंने चेक नहीं किया, फिर सुबह उठ के चेक किया तो मुझे यहाँ पे स्टेप टू डन लिखा हुआ आ रहा था, मतलब हमारा adsense account सक्सेसफुली बन गया है। और उसके बाद हमारा जो चैनल है अब रिव्यू होगा youtube टीम के तरफ से, तो ये रिव्यू में भी अपने आप ही चला गया। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा चौबीस घंटे में हो जाना चाहिए। जैसे ही ये रिव्यू प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा हमारे चैनल के ऊपर ऐड आना शुरू हो जाएंगे। तो मैं कम्युनिटी टैब के ऊपर पोस्ट कर ही दूंगा इसका एक स्क्रीनशॉट, जो भी मेल आएगा हमें youtube की तरफ से। ओके, तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ कि हमारा जो adsense है वो बना है कि नहीं। मैं ये आपको यहाँ पे चेक करके दिखाई देता हूँ। यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं हम हमारे adsense में। हमारे जीमेल के अंदर adsense का मेल आया हुआ है, डायरेक्ट वहीं पे लिंक है लॉगिन की, वहीं पे क्लिक करके हम adsense ओपन कर लेते हैं। ओके, तो देखिए ये रहा हमारा नया adsense account. यहाँ पे अभी कोई भी अर्निंग शो नहीं हो रही है क्योंकि हमारा चैनल अभी रिव्यू में है। अब यहाँ पे कुछ नोटिसेस आए हैं कि हमें टैक्स इंफॉर्मेशन वगैरह अपडेट करनी पड़ेगी, मतलब यहाँ पे मुझे पैन कार्ड वगैरह डालना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें हैं। उसके बाद यूक्रेन वाले, अच्छा ये तो हमारे कोई काम का नहीं है। बाद में हमें अकाउंट वेरिफिकेशन भी कंप्लीट करना पड़ेगा। तो जब भी हम यहाँ पे टैक्स इंफॉर्मेशन अपडेट करेंगे या फिर अकाउंट इंफॉर्मेशन को हम वेरीफाई करेंगे, कोई भी एक पहचान पत्र डाल के, उसके रिगार्डिंग भी मैं एक वीडियो आपके लिए यहाँ पे बना दूंगा। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली adsense account youtube के लिए बन गया है और हमने सक्सेसफुली हमारे TechBuro YouTube चैनल को अभी monetization के लिए अप्लाई कर दिया है। और प्रे करिए जल्द से जल्द हमारा monetization शुरू हो जाए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दो, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दो। आप ही के ऐसे प्यार और सपोर्ट की वजह से हम आगे बढ़ पा रहे हैं। Thank you.